छोटे और बड़े परदे पर किसी एक्ट्रेस और मौदल्स के लिए करियर बनाना बहुत ही भारी पर जाता है, क्योंकि इस दोरानवे छेर्चार जैसे अपराधों का शिकार भी हो जाती है, बॉलीवुड में ऐसे ही कुछ नामी स्टार्स रहे हैं, जो रेप और छेर्चार इसका आरोप लगाया था और एफ़ाई आर भी की थी, नमबर 2 पर नाम आम है विशाल ठककर का, TV एक्टर विशाल ठककर पर भी एक TV एक्ट्रेस का बलादकार करने का आरोप लगा था, एक्ट्रेस का आरोप था कि विशाल ने उस दोरान उसका रेप किया जब वह अपनी दोस्के घरुकी हुई थी। बता दे कि ये दोनों कई बार साथ भी देखे जा चुके थे। को अपनी आवाज देने वाले गायक अंकित तिवारी को भी पुलिस रेप के आरोप में गिरफतार कर चुकी है। काईनी ने पहले इन आरोपों को नकारा लेकिन बाद में गहिन पूछताच के बाद अपना अपराद कबूल कर लिया था। उन्हें जेल भी हुई थी। नमबर छे पर नाम है कोरियोग्राफर शामक दावर का मशूर कोरियोग्राफर शामक दावर पर उनहीं की दो दांस क्लास चात्राओं ने। आरोप लगाया था कि उन्होंने उनके साथ जबर्दस्ती करने की कोशिश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक शामक कई सालों तक दोनों को गलत तरीके से चूते रहे। शामक ने इन आरोपों को जूठा बताया और उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं हुई। नमबर साथ पर नाम है निर्देशक मधूर भंदारकर का फैशन जैसी सुपर हिट फिल्म बनाने वाले निर्देशक मधूर भंदारकर पर भी मौडल प्रीती जैन को लीड हीरोईन बनाने का जांसा दे कर उसका रेप करने का आरोप लगा था। लेकिन कोर्ट में ये आरोप साबित ना हो पाने के चलते वह छूट गए, नमबर आठ पर नाम है, एक्टर आदित्य पंचोली का, इस, लिस्ट में एक्टर आदित्य पंचोली का भी नाम शामिल है, उन पर अपनी पंद्रह साल की नौकरानी का बलातकार करने का आरोप था, आखिर में बात करेंगे निर्देशक दिबाकर बैनर जी की जिन पर भी एक्ट्रेस पायल रोहतगी के साथ छेचार करने का आरोप लगा था, पायल की शिकायत के मुताबिक दिबाकर उनके घर दे रात आए और उनसे कहा कि उन, हे वजन खटाने की जरूरत है, पायल ने ब